Hello everyone, welcome once again. आज की हमारी छोटी सी वीडियो हम डिस्कस करेंगे difference between similarity and congruency of triangles of different shapes. तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले आप लोगों को कॉन्ग्रुएंसी का मतलब पता होना चाहिए कि Congruence क्या होते हैं, और उसके बाद आपको Similarity के बारे में पता होना चाहिए। तो देखिए, कॉन्ग्रुएंसी हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था। कॉन्ग्रुएंसी का मतलब क्या होता है कि अगर एक फिगर दूसरे फिगर के अगर ऊपर रखा जाए और ऊपर रखने के बाद फुली कवर कर लेगा उसको, मतलब क्या होगा कि हर एक एस्पेक्ट में अगर दोनों फिगर इक्वल होंगे तो हम कहेंगे वो दोनों कॉन्ग्रुएंट रहेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ shapes बनाई हुई हैं, देखिए। फर्स्ट आपके पास है स्क्वायर्स ऑफ इक्वल साइड्स। यहाँ पे देखिए, ये जो स्क्वायर है इसकी साइड मान लीजिए आपके पास थ्री सेंटीमीटर है, और ये है, ये भी इसकी सेंटीमीटर है, थ्री सेंटीमीटर साइड है। तो ये जो दोनों स्क्वायर रहेंगे, ये दोनों स्क्वायर रहेंगे कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए सर्कल ऑफ इक्वल रेडियस। यहाँ पे इसकी रेडियस मान लीजिए टू सेंटीमीटर, यहाँ पे इसकी रेडियस टू सेंटीमीटर, तो यहाँ भी ये सर्कल क्या होंगे, इक्वल। और इक्वल अगर हुए इसका मतलब क्या है कि कॉन्ग्रुएंट फिगर है ये दोनों। यहाँ इक्विलेटरल triangles की अगर हम बात करेंगे तो इक्विलेटरल triangles में इनकी साइड मान लीजिए थ्री सेंटीमीटर, इसकी साइड मान लीजिए थ्री सेंटीमीटर, तो ये दोनों भी मतलब इक्वल होंगी shapes. और इक्वल का मतलब है कॉन्ग्रुएंट शेप का अगर आप लिखा जाए यहाँ पे तो क्या होगा, देखिए equal in size and shape, ठीक है। इक्वल की जगह आप सेम लिख सकते हैं, same in size and shape, ठीक है। दोनों चीज यहाँ पे आपकी इक्वल होनी चाहिए दोनों फिगर्स की, तब हम कहेंगे कि वो फिगर्स कॉन्ग्रुएंट होंगे। मतलब सेम इन शेप, अगर इसकी डेफिनेशन आप अगर शॉर्टकट में ध्यान रखना चाहते हो तो क्या होगा, same in shape and size, ठीक है, सेम इन साइज। ये होगी कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन, आपको ध्यान होना चाहिए। जैसे शेविंग ब्लेड होती है उसको अगर हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे, सेम कंपनी की होनी चाहिए, तो वो फुली ओवरलैप कर लेते हैं एक दूसरे को, ठीक है। तो उस केस में हम कहेंगे कि वो ब्लेड्स क्या हैं, कॉन्ग्रुएंट हैं एक दूसरे के। तो ये तो आप कॉन्ग्रुएंसी का कॉन्सेप्ट। Similarity में देख लो, नाम से पता चल रहा है, नाम से क्या पता चल रहा है कि एक चीज़ अगर दूसरे से सिमिलर होगी, मतलब शेप में अगर एक जैसी दिखने में होगी, तो हम कह सकते हैं कि वो दोनों फिगर्स सिमिलर होंगे। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जांपल लिए इक्विलेटरल triangles का। इक्विलेटरल ट्रायंगल यहाँ पे साइड इसके थ्री सेंटीमीटर और यहाँ पे है फाइव सेंटीमीटर। तो देखिए शेप दोनों की सेम है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों एंगल सिक्सटी डिग्री होते हैं और तीनों साइड इक्वल होती हैं। अगर इसको, ये जो छोटी वाली इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसको अगर मैग्नीफाई हम कर देंगे तो ये ट्रायंगल हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। मतलब शेप इनकी सेम है बट जो साइज है वो डिफरेंट है। तो उस केस में हम फिगर्स को क्या कहेंगे, सिमिलर फिगर्स, ठीक है। अपना कंफ्यूजन दूर करिए यहाँ पे कॉन्ग्रुएंसी और Similarity के बीच का। उसके बाद में हम पढ़ेंगे Similarity के बेस पे जो बीपीटी हमारी थेल्स थ्योरम है, पाइथागोरस थ्योरम कैसे प्रूव करना है, ठीक है। वो पूरा कॉन्सेप्ट इसी पे है, Similarity बेस। तो आप अपना सिमिलर फिगर्स किसको कहेंगे, Similarity जो सिमिलर triangles है वो किसको कहेंगे, वो आप अपना कॉन्सेप्ट बना लेंगे इसी वीडियो से।
तो अब देखिए नेक्स्ट जो रहेगा स्क्वायर वाला मैंने कॉन्सेप्ट यहाँ पे लिया है, टू सेंटीमीटर की साइड मानी, यहाँ पे मानिए सिक्स सेंटीमीटर। तो यहाँ भी देखिए अगर ये स्क्वायर को अगर हम मैग्नीफाई करेंगे तो हमारे पास ये स्क्वायर बनेगा, मतलब शेप इनकी सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं same in shape but size may vary, ठीक है। साइज में वेरी का मतलब क्या होगा कि साइज डिफरेंट हो सकती है बट जो शेप रहेगी वो सेम होनी चाहिए। तो इस केस में अगर ऐसे फिगर्स होंगे तो उनको हम कहेंगे सिमिलर फिगर्स, ठीक है। अब इस बेस पे देखिए जो क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में वो कैसे रहेंगे। क्वेश्चन नंबर वन मानिए, all circles are, fill in the blank रहेगा, ऑल सर्कल्स आर, और यहाँ पे रहेगा कॉन्ग्रुएंट और यहाँ रहेगा सिमिलर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिए क्या फिलअप करेंगे हम, ऑल सर्कल, सर्कल्स का अब यहाँ पे रेडियाई मेंशन नहीं है कि कौन से सर्कल की कितनी रेडियस, तो जो सर्कल रहेंगे हमारे पास उनकी शेप देखिए सभी की सेम रहती है, ठीक है, राउंड शेप। अब ये कॉन्ग्रुएंट तो हो नहीं सकते सारे सर्कल, ठीक है, क्योंकि इसकी रेडियस मान लीजिए थ्री है तो इसकी रेडियस फोर होगी, तो मतलब कॉन्ग्रुएंट तो होंगे नहीं सारे, बट सारे सर्कल्स हम कह सकते हैं कि सिमिलर होंगे, ठीक है, क्योंकि उनकी शेप सेम रहती है। अगर शेप अकेली सेम रहेगी तो हम उनको सिमिलर कहेंगे, अगर शेप प्लस साइज दोनों अगर सेम रहेंगे तो हम उसको कहेंगे कॉन्ग्रुएंट। तो यहाँ पे इस केस में आ जाएगा आपके पास सिमिलर। सेकंड में आप ऐसे कर सकते हैं कि स्क्वायर के केस में क्या होगा, all squares are, all squares are similar और कॉन्ग्रुएंट। तो यहाँ पे स्क्वायर के केस में भी आपके पास क्या आ जाएगा, सिमिलर, ठीक है, क्योंकि अगर स्क्वायर की साइज अगर, अ, डिफरेंट रहेगी तो हम वहाँ पे कह सकते हैं कि सिमिलर होगा, ठीक है। कॉन्ग्रुएंसी के लिए साइज प्लस शेप दोनों सेम होनी चाहिए। थर्ड रहेगा ऑल triangles आर सिमिलर, तो कौन सी ट्रायंगल सिमिलर रहती हैं, इक्विलेटरल triangles आपके वहाँ पे सिमिलर रहेंगी। इसके बाद में आता है आपका फोर्थ, देखिए, और लास्ट में आपका है इक्वल एंड प्रोपोर्शनल, ठीक है। ये जो दोनों आपके पास फिल इन द ब्लैंक्स है, इनमें एक में आएगा इक्वल, एक में आएगा प्रोपोर्शनल, तो कौन से में इक्वल और कौन से में प्रोपोर्शनल आएगा। तो यहाँ पे अगर आपको दे, आप देखेंगे तो ये जो डेफिनेशन है ये Similarity की डेफिनेशन लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है। Two polygons of the same number of sides are similar. अब वो स-, जो पॉलीगन्स है वो सिमिलर हैं, तो सिमिलर का क्या मतलब होता है कि उनकी शेप एक जैसी होगी, मतलब their corresponding angles are equal, angles हमेशा इक्वल होंगे अगर सिमिलर होगा तो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे इक्वल। अगर ऊपर हम एग्जाम्पल भी देखते हैं स्क्वायर वाले एग्जाम्पल, तो स्क्वायर में देखिए दोनों शेप हमारी क्या थी, सिमिलर थी, तो सिमिलर में सारे एंगल्स क्या थे, इक्वल थे, ठीक है। ये triangles में अगर हम देखें तो triangles में भी सारे एंगल्स इक्वल थे, इक्विलेटरल ट्रायंगल थी। तो ऐसे यहाँ पे अगर पॉलीगन कोई भी सिमिलर अगर कह रहा है तो उसका मतलब है कि उनकी कोरस्पॉन्डिंग एंगल, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स का क्या मतलब होता है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स का मतलब होता है कि यहाँ पे मानिए ए बी सी और ये मानिए, अ, पी क्यू आर, ठीक है। तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल का मतलब है कि B is the corresponding angle of Q, ठीक है, और सी जो रहेगा corresponding angle of R, A रहेगा पी, ठीक है। ये दोनों, ये तीनों एंगल्स आपस में ऐसे इक्वल रहेंगे।
ठीक है, and their corresponding sides are equal और प्रोपोर्शनल। तो देखिए अगर कोरस्पॉन्डिंग साइड्स अगर इक्वल होगी हमारे पास तो, तो वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी। तो Similarity के लिए वहाँ पे प्रोपोर्शनल होनी चाहिए, ठीक है। प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है? अब प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि सारी साइड्स का अगर रेशियो देखा जाए तो वो इक्वल होना चाहिए। मतलब यहाँ पे कोरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो कितना होगा, थ्री बाई फाइव। यहाँ पे देखिए अब ए सी और पी आर, क्योंकि ये भी साइड भी थ्री सेंटीमीटर, ये फाइव है, तो इसका भी क्या हो जाएगा, थ्री बाई फाइव, ठीक है। तो ऐसे हम कहेंगे कोरस्पॉन्डिंग जो साइड्स का रेशियो रहेगा वो इक्वल होना चाहिए। तो अगर वो इक्वल होगा तो हम कह सकते हैं कि वो शेप सिमिलर होंगी, ठीक है। तो Similarity के लिए जो मेन दो चीज़ें वो क्या होंगी, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। यहाँ से आपकी क्या दो चीज़ निकल के आ रही हैं, फॉर Similarity, ठीक है, फॉर Similarity, Similarity की डेफिनेशन यही होगी, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, आप यहीं से ध्यान दे लेंगे, कॉन्सेप्ट आपका बन जाएगा। कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स, सॉरी एंगल्स हो गए यहाँ पे, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, ठीक है। देन नेक्स्ट जो पॉइंट रहेगा कोरस्पॉन्डिंग साइड्स, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स के जो इक्वल होने के बजाय क्या होंगे, corresponding sides are in proportion, ठीक है स्टूडेंट्स, आर इन प्रपोर्शन और आर प्रोपोर्शनल, आप ऐसे लिख सकते हैं। तो ये दोनों जो पॉइंट रहेंगे Similarity के लिए रहेंगे। और कॉन्ग्रुएंसी के मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि एंगल्स भी इक्वल रहेंगे और साइड्स भी इक्वल रहेंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट था आपका Similarity और कॉन्ग्रुएंसी का, आप लोग अब इसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था, और नेक्स्ट वीडियो हम और डिस्कस करेंगे Similarity बेस्ड जो अच्छे प्रूफ रहेंगे हमारे बीपीटी थेल्स थ्योरम, वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। So thank you, see you in the next video.